<clears throat> हे महाकाल, मैं जानता हूँ इन अपशकुनों के कारण तुम मुझे भयभीत करना चाहते हो, जिसके कारण मैं अपनी पराजय को स्वीकार करके राम के चरणों में झुक जाऊँ, क्योंकि राम तुम्हारे सामने हर समय अपने हाथ बांधे हुए सहायता के लिए गिड़गिड़ाता रहता है। इसलिए तुम मेरी उपेक्षा करके राम का साथ देना चाहते हो। हे महाकाल, मैं यह भी जानता हूँ कि तुम मुझे मेरे अहंकार का दंड देना चाहते हो, परंतु मैं अपने अहंकार को छोड़ नहीं सकता। मुझे अपनी शक्तियों पर अहंकार करने का पूरा अधिकार है, क्योंकि ये शक्तियाँ मुझे किसी दान में प्राप्त नहीं हुई है। मेरी कठोर तपस्या और कर्म के विधान के अनुसार तुम मुझे इन शक्तियों को देने के लिए विवश हुए हो। मैंने अपने बाहुबल से इन शक्तियों को प्राप्त किया है, इसलिए मुझे अपनी इन शक्तियों पर अहंकार है। महाकाल, मैं यह भी जानता हूँ कि जब कोई अपूर्व शक्ति प्राप्त कर लेता है तो तुम्हारी माया उसे शक्ति के मद में पागल बना देती है। शक्तियों का मद तो तुम्हारे देवता भी सहन नहीं कर सकते हैं, उन्हें भी अहंकार हुआ है। ठीक उसी प्रकार मुझे भी अपनी शक्तियों का अहंकार हुआ है, मुझे भी अपनी शक्तियों पर मद हुआ है, और इसी अहंकार के कारण मैंने दूसरों पर अत्याचार किया है। धर्म का मार्ग छोड़कर अधर्म पर चला हूँ, तो मुझे दंड तो मिलेगा ही, परंतु रावण दंड को भोगेगा तो गर्व से, ठीक उसी प्रकार जिसने उसने गर्व से शक्तियों का भोग किया है। रावण मिट जाएगा परंतु झुकेगा नहीं। हे त्रिलोकेश्वर, आप जिस राम का साथ देना चाहते हैं वह राम भी देख लेगा कि रावण से युद्ध करना कितना दुष्कर कार्य है। युद्ध में विजय प्राप्त करके पुनः तुम्हारे दर्शन करने आऊँगा। जय महाकाल, हर हर महादेव।